अगर इस बीच में मुझे कुछ भी होता है मेरे पर कोई भी जान लेवा हमला होता है इसके जिम्यदार एलवीश यादव होगा या फिर उसके दूस्त होंगे आपके पैसा हो तो आप F.I.R. भी बदल सकते हो लेकिन जैसे ही वो आए एक तो अट्रैक करना शुरू कर दिया जान से मानने की धमकी भी दे दी जान से मानने की धमकी एक दो बार नहीं दी दोस्तो जैसे कि आपको पता होगा कि मैकूर्ण ऐलविश शादव को पोट किया तो उसका रिपलाई देने के लिए ऑलविश मैक्सटन से मिलने पहुँच गहे पर मलड़ा शुरू हो गई पहले लड़ाई किस बारे में हुई क्यों हुई हम इस बारे में बात नहीं कर रहे हैं मैं सिधा पॉइंट पर बढ़ता हूं मैं सूफा हुआ सम लगाया था कि जब वाई आएंगे तो वहां बगले बैठेंगे यह फ्राण डिकाना लेकिन जैसे वह आए एक टूब अटैक करना शुरू कर दिया उपर से बहुत सारे बंदों के साथ आये उपर से यह भी नहीं था कि उसके साथ उसके कुछ बंदे थे कि वो भी मदद कर रहे थे उसकी इस तरह के से मदद कर रहे थे कि मैं कुछ करी नहीं पा रहा था कि मेरे को जूटी नोगों ने पकड़ दिया था अगल वगल के अब जब लड़ाई भी लड़ाई के बीच में ही हैल्विश ने मेरे को लग बग यह अपने गुठनों से अपाई हो सकते हो तो उसके बावजूद उसने मारा मारा और उसके बाद उसने क्या किया जान से मानने की धंकी भी दे दी अब जान से मानने की धंकी एक दो बार नहीं दी मल्टिपल टाइम्स दी कम से कम जितना मुझे पता है तीन बार तो दी ही थी उसने धंकी जान से मा जान से मानने की धंकी दी अब यह सब होने के बाद जब लड़ाई बड़ाई खतम हो गए तो उसके बाद वो वापिस आ रहे थे तो वो जो बंदे लाया था उनमसे कुछ बंदे मेरे को बतला बुटा ने एक प्यार से धंकाने वाला सी थी बाई सौरी बोल दे कुम भी ले प्रणेये में तो अपने चीजों पे अटल था मैंने बोला मैं सौरी तो नहीं बोलूँगा क्योंकि मैंने कल्ती तो पी नहीं इसके बाद एल्विस ने थोड़ा ट्राइ किया था सौरी बुलवाने के लिए लेकिन मैंने उसको भी सौरी नहीं बोला और यह सब जब हुआ चूरी तो फिर अइसर फिर नहीं हुआ दे की तोऊच Kommentar में सिर्फ जोटाइब तो शुरुखी मेरि बार निमुनार्टी ऑथ मेरे पूरी सौरी जोगी सही था सूरी नहीं गृते हुआ ये सुने का 250 देट श्मार्टी में यहार यह थ 수도 दौ यह था और के रिख many जब तो उन्होंने बना कर दिया विदावट इफायार नहीं होगा मेरा यही था मेरा दिवाग शॉक में था फायर आपने की नहीं थी फिर हमने डिसाइड किया कि तो फेर के बारा बजे का असपास आप आप करेंगे लोच और उसके बाद मेडिकल करवा लेंगे पुलिस के मतर से तो हम गए फायर करने अब जब फायर करने गए तो हमने पूला बता दिया कि भाई यह यह सेक्शन लगाना है अट्रेप्टू मट रहा है साफ साफ दिख रहा है तो जो एसेचो थे उन्होंने बहुत अच्छे से बात और वही हुआ अभी मैंने एक आर्टिकल पड़ा जिसमें हेल्विश के उपर एक भी वो सेक्शन लगा तो मैंने एक भी सेक्शन लगा है तो फुल मिला कि मैं क्या समझें अगर आपके पास पैसा हो तो आप फायर की बदल सकते हो मतलब हर्याना में इस तरीके से पड़ के लिए ले गया उसको फरक ही नहीं पड़ा होगा मैं हर्याना के सीम खटर जी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस गुंड़े अलवी श्यादों को अरेस्ट करवा इसका बैक्ग्रांड बहुत खड़ाब है जिस तरीके से यूद को इंस्पायर कर रहा है सारे लोगों को समझ में आजाएगा कि इंडिया कानूं सिर्फ गरीबों के लिए बना है अमीरियों के लिए नहीं बना है तो मैंने चाहता कि ये कानूं भी ये एफायर भी दब जाए और साब साब पता लग रहा है दबाने की कोशिश की जारी है इस एफायर को अगर ये ए इंडिया के कानूं की हार है मैं अप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा गुरुगराम पुलिस को और फटर जी को इस टूइट में टैग परो और उनको रिक्वेस्ट करो कि ये अलविस व्यादर को जितनी जल्दी हो सके इस गुंडे को जितनी जल्दी हो सके तरीके से ये इंडिया के कानून की हार है, तो अभी जो मैं F.I.R. लिखवा गया था, मुझे उसकी कॉपी भी नहीं मिली और मुझे लगता है मिलेगी भी नहीं, बोला तो वैसे सुभा मिल जाएगी, लेकिन I don't think so, क्योंकि आर्टिकल में साब साब लिकराएगी F.I.R. के जो सेक्शन है वो बहुत अलग किये गए, तो इंडिया के कानून का मजग ना बने, तो आप लोगों से एक आखी बार रिक्वेस्ट है, C.M. खंटर जी को गुरुग्राम पुलिस के उपर टैक्स एटक किया जाए, ताकि ये मामले को वो लोग सीज़िए दे, अगर इस ब ये इंडियन कानून की बेस्ती है, ये तो मैंने देख लिया, कुछ नहीं भाई, अगर तुमार पास पैसा हो, तो कुछ भी कर सकते हूँ, ये तो मैंने देख लिया, तो इस चीज़ पर रेंडम से ना भी ट्विट करते हो, ये एक है, I apologize publicly to Hindus for promoting a Gundail Vishadau, who has bitten a guy for no reason and just to satisfy his money ego, शेम ओन गुनकाउं पुलिस for not putting attempt to murder charge on Elvich despite having multiple proof, is government saving a criminal, what if something happens, real Maxton, after Elvich's death threat, दोस्तों चीज़ उपर आपका के कहना है, कमेंट्स मां जरूर बताएगा,